तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में एक ऑप्शन होता है जिसका नाम है Visibility Enhancements. उसके अंदर आपको बहुत सारे फीचर मिलते हैं दोस्तों। तो आज उस वीडियो में, आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ क्या-क्या वो फीचर्स होते हैं और कहाँ आपको ये ऑप्शन मिलने वाला है और कैसे उन फीचरों को आप यूज़ कर पाएंगे दोस्तों। तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों इस सेटिंग के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाएंगे तो आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, आप सबसे नीचे की तरफ यहाँ पर मिलेगा आपको एसिबिलिटी का ऑप्शन। आप देख रहे होंगे एसिबिलिटी सेटिंग का। एसिबिलिटी सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है। सबसे सेकंड नंबर पे आपको मिल रहा है Visibility Enhancements, आपको इसमें जाना है। Visibility Enhancements में जाएंगे तो आपको यहाँ बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ, सबसे पहला High contrast theme का। यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको दो थीम्स मिलेंगी जो कि प्री डिफाइंड रहेंगी। आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको गैलेक्सी स्टोर में डाउनलोड पे ले जाएगा। दोस्तों ये थीम्स बहुत ही अच्छी हैं। यहाँ पर क्या है, पूरा ब्लैक बैकग्राउंड रहेगा और पूरा ब्लैक आपको येलो कलर के उसमें हाईलाइट करके मिल रहा होगा फर्स्ट वाले में। और अगर आप सेकंड वाले में जाएंगे तो वो पूरा बैकग्राउंड ब्लैक रहेगा और जो हाईलाइट्स होंगे तो आप जिस पे क्लिक करके रखेंगे वो ब्लू कलर के होंगे। इसका फ़ायदा सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपकी बैटरी सेविंग अच्छी हो जाएगी क्योंकि ये पूरा ब्लैक बैकग्राउंड रहेगा इसके अंदर। तो पहला ऑप्शन तो ये हो गया दोस्तों। आपको सिंपली करना क्या है, जो थीम आपको अप्लाई करना है आपको कर लेना है उसको डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद सीधा आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड ऑप्शन है वो हाई कंट्रास्ट फन फॉन्ट। आप देखेंगे अभी जो फॉन्ट दिख रहे हैं आपको कैसे दिख रहे हैं, थोड़े लाइट लाइट। अगर आप इसको इनेबल कर देंगे तो फॉन्ट जो है बहुत ज़्यादा कंट्रास्ट हो जाएंगे, जिससे आपकी जो देखने के लिए अच्छा रहेगा, आपको गड़ा के नहीं देखना रहेगा। अगर आपकी कुछ नॉर्मल आइज़ में प्रॉब्लम्स है तो आपको ये अच्छा रहेगा, इससे आपके आइज़ में दिक्कत नहीं रहेंगी, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो आपको थर्ड नंबर में मिल रहा है हाई कंट्रास्ट कीबोर्ड, ये कीबोर्ड से रिलेटेड है। आप इसमें जाके इसको इनेबल करेंगे तो आप देखेंगे आपको नीचे कीबोर्ड के लिए एक हाई कंट्रास्ट आपको ट्यून मिल गया है। येलो कलर में जाएंगे तो येलो हो जाएगा, यहाँ ब्लैक में जाएंगे तो पूरा ब्लैक कलर का हो जाएगा, यहाँ पर जाएंगे तो ब्लैक टू में हो जाएगा। एंड then उसके बाद अगर आप देखेंगे लास्ट में ब्लू, तो आपको बहुत सारे यहाँ पर कलर दिए हुए हैं। इस ये high colour high contrast keyboard के लिए आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो आप एक ऑप्शन मिल रहा है आपको शो बटन शेप का। ये ऑप्शन ये है कि कोई भी अगर आपके पास कोई पॉपअप आया है या कोई भी आपको जिस पे आपको क्लिक करना है तो ये बटन शेप आपको बताएगा। कैसे मैं आपको बता देता हूँ। आप देखेंगे मैंने उसको इनेबल कर लिया, आप देखेंगे ये मेरे पास आप देख रहे हैं ये हाईलाइट हो रहा है, जो टर्न ऑफ करके आपको दिख रहा होगा ये हाईलाइट हो रहा है। अगर मैं इसको यहाँ से इसको बंद कर दूंगा तो आप देखेंगे वो हाईलाइट होना बंद हो जाएगा। आप देख रहे हैं अभी हाईलाइट नहीं हो रहा, तो वो हाईलाइट का काम करता है। जो बटन है वो बटन शेप्स पूरा आपको बता देगा। उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है कलर इन्वर्जन। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कलर पूरा नेगेटिव में हो जाएंगे। आप देखेंगे पूरा नेगेटिव हो चुका है कलर, जो कि पहले आपने देखा होगा नेगेटिव फोटोज़ आती थी, उसके हिसाब से ये नेगेटिव हो जाता है। उसके बाद आपको जो अब ऑप्शन मिल रहा है उसके नीचे Remove Animation, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप देखेंगे इसका ऑप्शन का यूज़ कैसे करते हैं। आप देख रहे हैं अगर मैंने बैक करा तो आप देख रहे हैं वो एनिमेशन के रूप में बैक हुआ। अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ। अगर आप इसको इनेबल कर देंगे Remove Animation वाले ऑप्शन को, तो आप देखेंगे, आप देख रहे हैं कितने सीधा सीधा बाहर जा रहा है। नहीं तो जो एनिमेशन काम करता है, अगर आप इसको ऑन करके रखेंगे, इसका फ़ायदा ये होगा आपके मोबाइल की स्पीड फास्ट रहेगी और हैंगिंग नहीं होगा। तो ये बहुत काम का फीचर है Remove Animation वाला। तो आप चाहें तो इसको ऑन करके रखें तो आपको फ़ायदा, स्पीड में फ़र्क आपको खुद ही पता लग जाएगा। उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है कलर करेक्शन का। यहाँ पर अपने हिसाब से आप कलर को थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हैं। आप देखेंगे मैंने इसको यहाँ पर इनेबल कर लिया। इनेबल करने पे आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको ब्लू कलर का हाईलाइट दिख रहा होगा, आप देख रहे हैं। आप यहाँ से इसको कलर चेंज कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट रेड ग्रीन रहता है, आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। आपको देख रहे हैं दो चार कलर दिए गए हैं, आप जो सा चाहें यहाँ पर इसको इनेबल कर देंगे तो ऊपर आप देखेंगे उसका कलर वहाँ पर चेंज होता जा रहा है। तो ये इसलिए होता है, तो जैसा कलर आप करेंगे वो वहाँ पर आपको कलर वहाँ दिखने वाला है। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन मिल रहा है आपको मैग्नीफायर विंडो। मैग्नीफायर विंडो क्या होता है दोस्तों? मैग्नीफायर विंडो पे आप किसी चीज़ को जूम करके देख सकते हैं। कैसे? अगर मैंने इसको ऑप्शन को इनेबल कर दिया है मैग्नीफायर विंडो को, ये आप देखेंगे मैंने मैग्नीफायर विंडो को इनेबल कर दिया और वन हैंड वाले को ऑप्शन को इनेबल ऑफ कर दिया। तो आप देख रहे हैं अभी आपको जूम की रोप में दिख रहा है। अब मैं कुछ भी कर रहा हूँ तो ये पूरा जूम हो रहा है। आप देख सकते हैं दोस्तों एक एक चीज़ जूम हो रही है। मैं इसको चाहूँ तो छोटा कर लूँ अपने हिसाब से जो मुझे करना है। और ये आप देखेंगे जहाँ जहाँ मैं क्लिक करते जाऊँगा वो जूम में आ रहा है। तो ये ऐसे वर्क करता है। इसका मेन फ़ायदा ये है कि आपको कुछ छोटी चीज़ें या कोई देखने में प्रॉब्लम होता है तो आप इसको इनेबल कर दीजिए और इससे आप उसको जूम करके देख पाएंगे। आप यहाँ पर इसको दो तरीके से इनेबल कर पाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर मैग्नीफिकेशन जाएंगे तो आपको दो तरीके से इनेबल करने का ऑप्शन दिया जाएगा। आप उसको यहाँ से इनेबल कर लीजिए। पहले तो इनेबल करने के बाद होगा क्या, अब मैं इसको वन टू थ्री करूँगा, आप देखेंगे अभी इनेबल हो चुका है, अभी जूम में हो गया है। अब मैं ये कहीं भी जाऊंगा जूम फॉर्मेट में वर्क कर रहा है। तो ऐसा होता है, ये देख रहे हैं मैंने तीन बार टैप करा है और ये जूम हो गया। अब जहाँ भी मैं कोई टैप करूँगा तो वो वहाँ पर जूम हो जाएगा। आप देख रहे हो उस तरफ ये जूम हो जाएगा। कोई सी भी स्क्रीन पे होंगे तो ये वर्क करेगा। जो दूसरा ऑप्शन है ये भी शॉर्टकट की है मैग्नीफाई, अगर उसको ऑन कर लेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है स्वाइप विथ टू और मोर फिंगर टू स्क्रॉल, जब आप करेंगे तो ये जूम हो जाएगा। तो ये इसमें आपको ऑप्शन दिए हैं कैसे आप इसको इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन है large mouse and touch pointer का, ये भाई आपको अभी इनेबल कर लेंगे तो ये वर्क नहीं करेगा। ये जब वर्क करता है जब आपके पास कनेक्टेड हो, अगर आपने एक्सटर्नल माउस या कोई large point touch touch pad आपने कनेक्ट करके रखा हो तो ये वर्क करेगा। उसके बाद आपको ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर फॉन्ट साइज का स्टाइल का। यहाँ पर आप जाके फॉन्ट साइज़ को इन, इन सेट कर सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ जाएंगे तो आपको फॉन्ट साइज सेट करने के ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप वहाँ जाके उसको देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक और ऑप्शन मिल रहा है आपको सबसे लास्ट में, यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन जूम का ऑप्शन। स्क्रीन जूम का ऑप्शन आप देख रहे हैं यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आपको दिखा रहा है कि आपका ऐसा है। अगर आप यहाँ से इसको सेट कर देंगे तो स्क्रीन आपकी जूम हो जाएगी। आपने जैसे ये सेट कर दिया तो आप देखेंगे आपका पूरा स्क्रीन का भी जूम हो जाएगा और हर चीज़ हाईलाइट हो जाएगी, आप देख रहे हैं। तो ये इसलिए होता है कि अगर आपको छोटा सा लग रहा है आपकी कोई सेटिंग या कुछ, आप इसको जूम कर लीजिए अपने हिसाब से जैसा आप चाहते हैं, तो ये वहाँ पर आप इसको स्क्रीन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये इसलिए होता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। तो थैंक यू दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और आपको लगता है कि मेरे वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों तो प्लीज़ मुझे डिसलाइक भी करें, और मुझे हो सके तो आप कमेंट करके भी बताएं मुझे आपको, आपको मेरी वीडियो में क्या कमी लगी है जिससे मैं आगे जाके सुधारूंगा दोस्तों। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।